दोस्तों आपने बच्पन में हरा मटर नमकीन तो चरूर खाया होगा तो चलिए आज देखी लेते हैं यह फैक्टरी में कैसे बनाई जाती है सबसे पहले मटर के हरे दानों को बैज फ्रायर के अंदर डाला जाता है जहां पर मटर को अच्छे से उबाला जाता है मटर को बालने के बाद बैज फ्रायर में से मटर को नीचे दिराया जाता है जिसके बाद इन फ्राई मटर को एक बड़ी सी पाल्टी में डाल कर उसको मिक्सिंग वाले मसीन में डाला जाता है अब हरे मटर को टेश्टी बनाने के लिए इसमें डाला जाएगा मसाला तो mixing machine में अब इस मसाले को डाल दिया जाएगा जहाँ पर mixing machine मटर और मसालों को एकदम mix कर देगी अब mixing machine से मटर को बाहर निकाल लिया जाता है जिसके बाद उस मटर को एक और मसीन में डाला जाता है जहाँ पर उस मटर को conveyor belt द्वारा आगे के process के लिए भेज दिया जाता है जहाँ अब पारी आती है इन हरे मटर को पाइकिंग करने की तो आप देख सकते हैं machine automating हरे मटर को पाइक करते रही है अब इन हरे मटर को काटून में पाइक करके आपके market सकी से भेज दिया जाता है